Hello friends, welcome to my channel. आज मैं ये दो और तीन नंबर कान्हा जी का स्वेटर बना के दिखा रही हूँ, जो मैंने सिलाई से बनाया है, निटिंग में है। तो इसको मैंने दो रंग से बनाया, आप एक रंग से भी बना सकते हो और कई रंग से भी बना सकते हो। इसी तरह से आप इसको और बड़ा और छोटा भी बना सकते हो। मैंने पच्चीस फंदे से शुरू की है। अगर ज़ीरो और एक नंबर की कान्हा जी का बनाना है आपको तो आप बीस नंबर से गले का फंदे शुरू कीजिए। और ज़्यादा बड़ा बनाना है इसका तो और फिर आप तीस पैंतीस फंदे भी ले सकते हो। तो चलिए फिर शुरू करते बनाना। इसके लिए मैंने ये पच्चीस फंदे ले लिए हैं और मैं उल्टे उल्टे सारे में बना लूँगी। ये मैंने छः लाइन दोनों तरफ़ से उल्टा बना लिया है। गले का बॉर्डर है ये तो ये उल्टे का तीन लाइन आ रही है। अब यहाँ से हम धागा बदलेंगे। अब चार फंदा उल्टा बना लेंगे सामने का बॉर्डर पट्टी के लिए। चार हमने उल्टा बना लिया। अब पिंक धागे को यहाँ पे काट देते हैं। बॉर्डर का हम सामने का चार ये चार फंदा रख रहे हैं और इधर से भी चार रखेंगे। बाकी का जो ये फंदे हैं इसमें हम बढ़ाएँगे। एक बार नीचे से बना लेंगे ऐसे और एक बार ऊपर से ऐसे बना लेंगे। ऐसे नीचे से बना लेंगे, फिर ऊपर से बना लेंगे। ये हमारी सीधी साइड है। हर एक फंदे में हम फंदा बढ़ा रहे हैं। अब ये लास्ट का चार फंदे है, इसको हम उल्टा बना लेंगे। सामने की बॉर्डर पट्टी है, ये लास्ट तक हमारी ऐसी बनेगी। अब उल्टे साइड आ जाते हैं, उल्टे साइड में हम सारे में उल्टा बना लेंगे। जो बॉर्डर वाली जगह है सामने की पट्टी वाली, ये भी और अंदर का भी।
सारे में हम बना लेते हैं जो हमने बढ़ाया भी। अब उल्टी सिलाई हमने सारे में उल्टा बना लिया। अब सीधी सिलाई में फिर से सारे में सीधे बना लेंगे और फिर से उल्टे सिलाई में सारे में उल्टे बना लेंगे। तो दो लाइन और बना के आ रहे हैं, ये लाइन सीधी, ये सीधी तरफ है और उल्टी तरफ उल्टी बना के फिर आते हैं। ये फंदा बढ़ाने के बाद हमने तीन लाइन बना लिया है। सीधी तरफ हम फंदे बढ़ाए थे, फिर उल्टा लाइन हमने प्लेन बना लिया जिसमें फंदा नहीं बढ़ाया, फिर सीधी लाइन हमने प्लेन बढ़ा लिया जिसमें फंदा नहीं बढ़ाया और फिर से उल्टा बना लिया और अब फिर से हम सीधी तरफ आ गए। मतलब बढ़ाने के बाद तीन लाइन हमारा बन चुका है। इस लाइन पे हम फिर से बढ़ाएंगे उसी तरह से। जैसे हमने फंदा इसमें बढ़ाया था पहले लाइन पे, वैसे ही नीचे से जिस जिस तरह से भी आप बढ़ाते हो बढ़ा लेना। बस ये है कि इसमें हम जाली वाला नहीं डाल रहे, बिना जाली का बना रहे, बढ़ा रहे हैं इसे। हर फंदे पे फंदा बढ़ा लेंगे। एक बार ये नीचे से बना रहे ये और एक बार ऊपर से बन, बना लेंगे ऐसे। इस तरह से यहाँ तक बढ़ा लेते हैं ये चार फंदा छोड़ते हुए। अब ये लास्ट का चार फंदा हम उल्टा बना लेंगे। अब उल्टे तरफ से सारे में उल्टा बना लेते हैं। अब बढ़ाने के बाद हमने उल्टा प्लेन बना लिया था सारे में। अब हम हम सीधी तरफ आ गए और हमारे पास सेवेंटी सेवन फंदे हैं। तो सीधा फिर से बना लेते हैं सारे में और उल्टा बना लेते हैं, मतलब दो लाइन बना लेते हैं। तो बढ़ाने के बाद हमारा तीन लाइन हो जाएगा। सीधी तरफ बढ़ाया, फिर उल्टा बनाया, इसमें सीधा बना रहे और फिर उल्टा बना रहे, तो दो लाइन और बना के फिर आते हैं। फंदे बढ़ाने के बाद तीन लाइन और हमने बना लिया है। तो हमारे पास अभी सेवेंटी सेवन फंदे हैं। और शुरू से मैं बता देती हूँ, ये पिंक वाला जो है शुरू में पच्चीस फंदे हमने लिए थे पहले और उसके बाद छः लाइन बनाया तो हमारी तीन धारी बनी है ये उल्टे उल्टे की। फिर हमने ग्रीन वाले से हमने बढ़ाया बीच में हर एक फंदे पे और ये दोनों तरफ़ चार चार फंदे हमने बॉर्डर का। अब हमने बढ़ाने के बाद तीन लाइन बना लिया और और सेवेंटी सेवन फंदे हैं हमारे पास अभी। तो शुरू से मैं बता देती हूँ, पच्चीस फंदे हमने लिए थे यहाँ पे। उसके बाद पिंक धागे से, पिंक ऊन से हमने छः सिलाई बनाई है मतलब तीन धारी बनी है हमारी छः सिलाई बनाने पे, उल्टे उल्टे दोनों तरफ़ से। और उसके बाद हमने ग्रीन वाले से हमने बढ़ाया और बढ़ाने के बाद तीन लाइन हमने बिना बिना बढ़ाए बनाया, सीधे पे बढ़ाया था ग्रीन वाले से, फिर उल्टा सीधा उल्टा, फिर सीधे पे बढ़ाया हमने, फिर उल्टा सीधा उल्टा। तो टोटल हमारा ये जो है चौदह लाइन बनी है पिंक वाले से लेके अभी तक चौदह लाइन बनी है। अब हम जो है बाजू निकालेंगे तो चौदह फंदे हम सामने के लिए निकालेंगे, सामने का जो पल्ला है तो उसके लिए चार तो ये बटन पट्टी का उल्टा बना लेते हैं, ये तो लास्ट तक बनेगा ऐसे दोनों तरफ़ से उल्टा। ये चार उल्टा बना लिया और दस फंदे अब सीधे बना लेते हैं। चौदह फंदे हमने बना लिए सामने के पल्ले के लिए। अब चौदह फंदा हम बाजू का निकालेंगे तो इसको हम पिन में डाल लेते हैं चौदह फंदे को इस तरह से। चौदह फंदा पिन में निकाल लिया, ये बाजू का है। अब इक्कीस फंदे हमने पीछे के साइड का बना लेते हैं। ये इक्कीस फंदे हमने पीछे का साइड बना लिया। अब चौदह फंदे बाजू का फिर से निकाल लेंगे इस तरह से। चौदह फंदा हमने बाजू का फिर से सेफ्टी पिन में निकाल लिया और ये चौदह फंदा बन जो है ये सामने का पल्ले का फिर से बना लेते हैं। अब ये वाला चार जो फंदे हैं इसको उल्टा बना लेते हैं। इसको दोनों साइड से उल्टा बनाना है।
अब इस तरफ से अब सारे में उल्टा बना लेते हैं पूरे में। अब ये सारे में उल्टा बना लिया, अब सीधा बना लेंगे। अब हमें जितना लेंथ चाहिए वो कर लेते हैं। लिया है ये साढ़े तीन इंच मैंने बना लिया है। जैसे गले में पिंक कलर का बॉर्डर बनाया, ऐसे ही नीचे मैं पिंक से बॉर्डर बना रही हूँ। तो ऐसे ही उल्टा उल्टा बना लेते हैं दोनों तरफ से। ये नीचे का पिंक कलर से बॉर्डर भी बना लिया है और ये मैं छः लाइन बनाया मैंने, तो ये तीन धारी आ रही है इसमें, एक दो तीन, तीन धारी आ रही है। और फिर मैंने बंद करके सभी धागों को कट कर दिया है। अब इसके बाजू बना लेते हैं। तो पहले मैं सिलाई में डाल लूँगी फंदे। ये मैंने फंदे डाल लिए सिलाई में और चौदह फंदे हैं हमारे पास और धागे को भी लगा दिया है। एक सिलाई उल्टा और एक सिलाई सीधा बना लेंगे। ये आठ सिलाई मैंने हरे वाले से बना लिया है। अब ये वाला बॉर्डर पिंक वाला यहाँ पे जोड़ के फिर आगे का मैं पिंक वाले से बना लेती हूँ। दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बना लेती हूँ पिंक वाले से। ये मैंने छः लाइन बना लिया पिंक वाले का भी, दोनों तरफ से उल्टा उल्टा। तो ये तीन धारी इसमें भी बनी है, जैसे हमारा इसमें और इसमें बनी है। तो टोटल ये चौदह लाइन हुआ हमारा। इसमें हमने आठ लाइन बनाई थी और इसमें छः लाइन, तो चौदह लाइन बनाई है। और अब हम बंद कर देते हैं इस तरफ से। मेरी ऊन पतली है तो चौदह लाइन मुझे बनानी पड़ी। तो अगर मोटी ऊन है आपका, मोटी ऊन से बना रहे हो तो फिर इससे कम बनाइएगा और अपने कान्हा जी के हिसाब से आप बनाइएगा। एक दो बार आप बनाते बनाते बीच में पहना ले, पहना के देख सकते हैं, उससे आपको आइडिया हो जाएगा।
ये बाजू मैंने बना लिया है और इसी तरह से ये वाला भी बना लेते हैं और उसके बाद दोनों बाजू को ऐसे सिल लेंगे अंदर की तरफ से और फिर मैं आपको फाइनल लुक दिखाती हूँ। तो ये मैंने दूसरी बाजू भी बना ली और मैंने दोनों बाजू को सिलाई कर दिया और इस तरह से आप बटन लगा सकते हो। अभी मैं रख के दिखा रही हूँ। और इसके नीचे आप टिच बटन लगा के फिर ऊपर से ये बटन ऐसे लगा सकते हो, क्योंकि बटन होल तो हमने बनाई नहीं है और बटन होल भी आप बना सकते हो। तो ये वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट्स करके बताना। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। Thank you.